क्रिकेट कमेंटरी अक्सर हिंदी और अंग्रेजी में हम सुनते रहते हैं लेकिन आज हम आपको संस्कृत में कमेंटरे सुनाने जा रहे हैं ये वीडियो देखिए किम अपूरह में वीडियो ना वीडियो प्रेक्ष मारोलेखोगनरी अवा कियों मारोखा रहलो वीडियो संस्क्रियो से निगिवा संत उस बिडि़ियो अपिषतोटरी अव द्रॉटरो 2500 इस वीडियो में संस्कृत भाशा में क्रिकट कमेंटरी करी जा रही है जो कि आज कल शायद ही कहीं सुनने या देखने को मिलती होगी अब आपको संस्कृत से जुड़े कुछ रोचक तथ्य बताते हैं साथ ही ये भी बताते हैं कि नासा के एक जर्चर ने संस्कृत भाशा को लेकर क्या कहा था संस्कृत भाशा करीब 3500 साल पुरानी भाशा है जो कि इतिहास के दृष्टी में दुनिया की सभी भाशाओं की जननी है संस्कृत के जनक या फिर यू कहें संस्कृत के फादर पाणनी को माना जाता है संस्कृत में 102 अरब शब्द हैं जो कि किसी भी भाशा से सबसे ज़ादा है संस्कृत ने लगबग 6909 भाशाओं को जन दिया है यानि संस्कृत से तमाम तरह की भाशाएं निकलती है संस्कृत में बाचित करने से शरीर में पॉजटिव एनरजी आती है साथ ही जीब की मास पेशियों की एक्सरसाइज होती है रिपोर्ट्स के अनुसार नासा के एक रिसर्चर ने सन 1985 में एक रिसर्च की थी जिसमें उन्होंने पाया कि संस्कृत कंप्यूटर के लिए सबसे उप्योगी भाशा है और आने वाले समय में कंप्यूटर की भाशा संस्कृत होगी तो वहीं जर्मनी में संस्कृत के ऊपर काफी रिसर्च की जा रही है और जर्मनी के 18 विश्व विद्यालों में संस्कृत को पढ़ाया जा रहा है वहीं अमेरिका में संस्कृत पढ़ाने वाले संस्थानों की संख्या विश्व भर में सबसे ज़ादा है लेकिन आज भारत में संस्कृत की क्या दशा और दशा है वो सब के सामने है कई लोगों का मानना है कि संस्कृत में हमारा कोई करियर नहीं लेकिन आज के समय में संस्किर्ट में बहुत से करियर के आप्चिन्स हैं कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताएं और इस जानकारी को जादा से जादा लोगों तक पहुँचाएं